हिमाचल जम्मो कश्मीर के बाद अब पंजाम में भी सेव की खेती होगी गुर्दासपुर के गाउ जंगल का रहने वना किसान अपने खेतों में सेवो की खेती कर रहा है रमन सलारिया ने इस समंध में जानकारी देते हुए बताया कि बीच को एक खास तकनीक से तयार किया गया है क्या गर्मी के मोसम में भी इसका उत्पात हो सकता है उन्होंने बताया कि मैंने अपने खेतों में 50 तोधें लगाए हैं जिक की पैदा बार अच्छी हो रही है सलारिया ने बताया कि उनकी प्रेजनन में करीब दो साल का समय लगता है जिसके बाद ये फल देने लगता है सलांट से लगाए हो एसी जिना कि देख रहे हो कि अधा बड़ावरी रजल्त हंदा साई शेप और कलर बड़ा अच्छा ड्वैल्प हो रहा है और दूसरा इदा सानव डिचीज की है जी कि ए मेही मीनेच अपने तुसे देख रहे हो ए मेही मीनेच पाके जनरली के दूसरा अच्छा शेप बन रहे है और खांच भी बहुत अच्छा अच्छा नहीं है तो कोई मिनों दिन लगदा कि दिक्कत आई है कि तोसी हो देख रहे हो साड़े बिच्छे की फ्रूट्स रड़े लगयों बड़े बड़े प्रूट्स ने कम से कम भी एक प्लांट ते चाली पं कार्डिंग तोसी देख रहे हो कि बड़े अच्छे साइज और शेप बन रही है और खान लेगी बड़ अच्छा हां बिल्कुल ओदेखो तुसी मतलब कि यह तुसी जिवें कि अपां दूसरी खेती भी करते हैं ते सान्नों जड़े इनना दे एक्सपर्ट है कोई भी भी पुरा साइज अंक है ुर्फ फट शेच स्थेच पॉंंचय आया ुर्फ धोड़ा साइज तोड़ा साइज मतलब कि कह सकने है कि मेड-स्ते-जेच पोंचित में बग這樣子 पग जाएगा कूरा